हेलो फ्रेंड्स मेहुचंदन और आज की वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं परधान मंत्री किसान सम्मान निधी योजना के आंतरगत 6,000 रुप्या प्रतिस साल का लाव पाने के लिए किसान बंधो अपना रेजिस्ट्रेशन कैसे कर सकते हैं और इस योजना के लिए आवेधन कैसे कर सकते हैं इसके विशे में दोस्तो हम इस वीडियो में पुरा डेटेल बताने वाले हैं तो फिर आप इस वीडियो को लाज तक जरूर देखें दोस्तो जदी आप एक किसान है और इस योजना का लाव लेना चाहते हैं तो सर पर्थाम आपको dbtagriculture.bh.gov.in पर आके अपना किसान रेजिस्टेशन करवाना होगा रेजिस्टेशन करने के लिए आपको किसान पंजिकरन पर किलिक करना होगा या फिर यहाँ न्यू रेजिस्टेशन पर किलिक करके पंजिकरन करे पर किलिक करना होगा और यहाँ पर किलिक करके आप किसान पंजिकरन करा सकते हैं दोस्तो जैसे ही आपका किसान पंजिकरन हो जाता है ध्यान रहे किसान पंजिकरन कराने वक्त आप ध्यान रखे कि ब्रिहत किसान का चेयन न करे यदि आप ब्रिहत किसान का चेयन कर लेते हैं तो इस योजना के अंतरगत आपको इसका लावर नहीं मिलेगा आप लगू किसान या फिर सिमान्त किसान का चेयन कर सकते हैं और यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे तिसरे नमबर पर तो यहाँ पर किसान सम्मान निधी योजना यानि 6000 प्रती साल प्राप्त करने के लिए इस योजना के अंतरगत आवेदन होना स्टार्ट हो चुका है और आप देख पा रहे होंगे कि अभी तक मातर 84 आवेदन यहा दे रहा है जैसे ही इस पर आप किलिक करते हैं आपको रेश्टेशन कराने के बाद पंजीकरन नमबर प्राप्त हुआ होगा यह पंजीकरन नमबर आपको यहाँ पर इंटर करना होगा जैसे ही आप पंजीकरन नमबर इंटर करके सर्च करते हैं आपका अधिकतम डिटेल य क्योंकि एक बार फिल किया हुआ डीटेल कभी भी दोवारा चेंज नहीं होगा। और यहां किसान का डीटेल कितना जमिन है का डीटेल आपको यहां पे इंटर करना होगा। और यहां पे भूमी का दस्तावेत सत्तोगोसित या फिर भूमी समद्धी डीटेल का पीडियफ यहां पे अफलोड करना होगा। जैसे ही आफ लोड आप कर लेते हैं आपको स्कूल डान करना है और यह तीनों बॉक्स में चेक लगा देने के बाद सब्मिट नौफ और किलिक कर देना है। जैसे ही समिट करते हैं आपका फॉर्म इस योजना के अंतरगत। आपका फॉर्म सुकस्सफफुली समिटू हो चुका है.. तो फ्रेंस आप भी किसान सम्मान निधी योजना के अंतरगत और फिर जनकारे प्राप्त करने के लिए नीचे कोमेंट करें, साथ हमारे चनल को सब्सक्राइब करने के साथ, अपने दोस्तों में भी सेर करना बिलकुल भी मत भूलें. तो friends आज के लिए इतना ही video देखने के लिए